वंदे गौ मातरम, जय गौ माता, जय गोपाल। गो भक्तों, आप सभी को इस बहुत बड़ी ठंड और बारिश की हार्दिक शुभकामनाएं। सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे और विशेष अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है। और थोड़ा थोड़ा गौ माता का भी ध्यान रखें, गर्म खाए, गर्म पिए और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। आपकी रक्षा गौ माता करेगी। जय गौ माता, जय गोपाल। आज गौ माता के लिए बहुत ही सुंदर लापसी की प्रसादी बन रही है, आप देख सकते हैं। और आज लापसी की प्रसादी एक ऐसे परिवार की तरफ से दिया जो ऐतिहासिक दर्ज किया जाना चाहिए, क्योंकि गौ भक्तों ने स्वर्गीय पारू देवी, स्वर्गीय मुकनाराम जी साहू, जिनका पाँच सात दिन पहले स्वर्गवास हो गया था, चारों लड़कों ने, जिनके चार पुत्र हैं, गौ भक्त रिडमल जी, गौ भक्त कालू राम जी, गौ भक्त भागीरथ जी, गौ भक्त उदाराम जी, चारों सुपुत्र ने बहुत अच्छी भागवत भी करवाई और बहुत ही सरकारी नियम के हिसाब से आने वाले गौ भक्तों की, आने वाले जो मेहमानों की दाल और रोटी की तरफ से बहुत अच्छी सेवा भी किया, क्योंकि सरकार की गाइडलाइन की पालना करते हुए मृत्यु भोज बंद है, इसलिए आने वाले अपने हिसाब से चाय पानी की व्यवस्था भी किया और दाल रोटी सब्जी बहुत अच्छे तरीके से व्यवहारिक आने वाले मेहमानों की सेवा किया और भगवान की भागवत किया, पुण्य किया। बहुत ही अच्छा सौभाग्य की बात है। और उसके बाद में स्वर्गीय पारू देवी के निमित्त पुण्य आत्मा के लिए गौ माता को लापसी का भंडारा दिया। ये बहुत ही बड़ा जो भागवत थी उससे कई गुना ज़्यादा ये पुण्य है, क्योंकि ये सीधा तैंतीस कोटि भगवान को भोग लगता है। वो भगवान को शब्दों से रीझाते, उसके बाद में भगवान रीझते हैं और उन शब्दों से जो वायुमंडल में भगवान के प्रति भावना लोगों की और बहुत कुछ बदलता, लेकिन यह सीधा सीधा जो प्रसाद गौ माता के पास जाता है और गौ माता जब प्रसाद ग्रहण करके आशीर्वाद देती है तो परिवार में खुशियों की लहर आ जाती है। और पुण्य आत्मा को ये जो प्रसादी का पुण्य मिलकर सीधा गोलोक में स्थान मिलेगा, क्योंकि गौ सेवा से बढ़कर के कुछ नहीं। अगर किसी पुण्य आत्मा के पीछे गौ सेवा हो जाए तो आनंद ही आनंद हो जाए। आपकी भागवत किया हुआ भी सार्थक हो गया है, क्योंकि गौ सेवा भागवत से भी कई गुना बढ़ करके है। तो भागवत का भी पुण्य किया आपने, मेहमानों की भी बहुत अच्छी सेवा किया और उसके बाद में आपने जो गौ सेवा किया ये बहुत ही बड़ा बीड़ा है। आपने सभी काम बहुत ही नियम तरीके और बहुत ही धार्मिक तरीके से आपने काम किया। बहुत बहुत आपके पूरे परिवार को बधाई देता हूँ। और स्वर्गीय पारूदेव की पुण्य आत्मा को सत सत नमन और वंदन करता हूँ। आपके पुण्य आत्मा के नाम गौ सेवा हुई, भागवत हुई और मेहमानों की सेवा हुई। आपका बहुत ही सौभाग्य से जन्म हुआ और बहुत ही भगवान के दिए हुए दिनों से आप गए हो, लेकिन आपके पीछे जो पुण्य हो रहा है उससे ये साबित होता है कि आप बहुत ही सौभाग्य जीवात्मा इस धरती पर लेकर के आए और फिर भगवान के चरणों में लुप्त हो गए। आना और जाना यह संसार का रीति रिवाज है, सबको आना है, सबको जाना है, लेकिन जाने के पीछे कुछ अच्छा कार्य होता है तब समझ लेना चाहिए उनका पुण्य बहुत ही पुण्य आत्मा, बहुत ही पुण्य पवित्र आत्मा थी जिसके पीछे ही ऐसा हो सकता है। बहुत बहुत परिवार को साधुवाद और पुण्य आत्मा को सत सत नमन।